Hello friends and once again welcome to the Medprochek medical lectures और मैं हूँ आपका दोस्त प्रशांत और अपनी इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूँ। तो दोस्तों, आज हम देखने वाले बहुत ही इंटरेस्टिंग बुक जिसका नाम है टारगेट हाई और जो कि 7th edition जो latest edition आया है अभी अमेज़न पर जो अवेलेबल है, तो उसे हमने किया है ऑर्डर और चार दिनों के बाद हमारा जो बुक है तो वो बुक हमें इधर मिल रहा है। तो हम उसका करते हैं UNBOXING और देखते हैं कि टारगेट हाई बुक कैसा है। तो इसका पैकेज को करते हैं हम साइड और हमारा जो टारगेट हाई बुक है तो उसे हम करते हैं ओपन। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं टारगेट हाई बुक के साथ एक छोटा सा AddON Booklet भी आया है। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि ये बुकलेट क्या है। तो दोस्तों, बुकलेट बहुत ही छोटा है और बुकलेट में आपके लिए अगर आप बुकलेट को थोड़ा ओपन करोगे तो ओपन करने के बाद आपको इसका जो इंडेक्स है तो इंडेक्स इधर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, आप देख सकते हो कि सेक्शन ए और सेक्शन बी ऐसा दो टाइप करके इसमें बुकलेट में दिया गया है, जिसके अंदर आपको जनरल नॉलेज और थोड़े कंसेप्चुअल वीडियोज है, देख गोल्डन पॉइंट्स है, assess yourself, high yield topics, previous year question papers, इसके बारे में जो एकदम थोड़ा थोड़ा जो इन्फॉर्मेशन है तो इसके जो बुकलेट है तो बुकलेट में दिया गया है। और second one is the general knowledge and aptitude के जो क्वेश्चन है तो आपको इस बुकलेट में वो देखने को मिल जाएंगे। तो ऐसा ही सेक्शन ए और सेक्शन बी करके आपका जो AddON Booklet है तो ये बुकलेट इस तरह से दिया गया है। उसके बाद हम देखने वाले हमारा जो एक्चुअल जो मेन बुक है तो मेन बुक तो ये टारगेट हाई और इसका आप एडिशन देख सकते हो। This is the seventh colour physical edition, digital plus book plus digital. तो टारगेट हाई का हमारा 7th edition है। कुल मिला के हमको पूरे सत्रह सौ रुपये गए हैं इस बुक को लेने के लिए। और आप बुक देख सकते हो बहुत ही मोटा सा बुक है। तो स्टार्ट करते हैं इसका रिव्यू। तो टारगेट हाई बुक का अगर आप कवर पेज देखोगे तो इस पर आपको एक देखने को मिलेगा कि कौन से कौन से एग्जाम के लिए ये बुक इंपॉर्टेंट है। तो NORCET, AIIMS, P G I M R, then JIPMER, ESIC, R R B, D S S B, then C H O, all state P S C and H double D, then Prometric. तो ये जो सारी एग्जाम्स है तो उनके लिए उनका प्रिपरेशन करने के लिए आप टारगेट हाई जो ये बुक है तो ये बुक यूज़ कर सकते हैं। और Nursing Officer और Staff Nurse Recruitment exams, यानी कि क्या One Nation NORCET book, ये जो NORCET का जो बुक है तो आप किसी भी तरह का Nursing का Staff Nurse का या फिर Nursing Officer का एग्जाम है तो इसके लिए आप यूज़ कर सकते हो। तो बुक को हम करते हैं ओपन और जाते हैं सीधा इसके अंदर। तो इसके अंदर जाने के बाद आपको ये बहुत सारी टीचर्स के फ़ोटो देखने को मिलेंगे। तो ये फ़ोटोज़ क्या है, our valuable reviewers and contributors, यानी कि ये सारे कॉन्ट्रीब्यूटर्स है और इन इनके सारे कंट्रीब्यूशन से हमारा ये जो 7th edition है तो ये 7th edition बनता है। तो हम थोड़ा आगे जाते हैं और आगे जाने के बाद हम हमारा जो मेन टॉपिक है वीडियो का review, book review का, उसमें हम देखते हैं कि NORCET book में एक्चुअली क्या क्या दिया है। तो आपका section A and next one is the section B, तो दो सेक्शन में आपको ये बुक देखने को मिलेगा। First one is the section A and second one is the section B. तो देखते हैं सेक्शन वन में क्या है और सेक्शन सेकंड में क्या है। तो आपका जो सेक्शन ए है तो इसमें क्या है, आपका जो फंडामेंटल ऑफ Nursing है, यानी कि आपके Nursing के जितने भी सारे सब्जेक्ट्स है तो वो सारे सब्जेक्ट्स प्लस उसका जो MCQ है तो MCQ आपको इधर देखने को मिल जाएगा। इधर ले आए, इधर आपको लिखना है क्या है, subject wise synopsis, then CBQs, IBQs and MCQs। तो देखते हैं इसमें कौन से कौन से सब्जेक्ट इंक्लूडेड है। First one is the fundamental of Nursing, तो इसके सारे MCQ and synopsis जो भी आपका इन्फॉर्मेशन है नोट्स है, इस तरह से फंडामेंटल ऑफ Nursing का सबसे पहले दिया है। उसके बाद नेक्स्ट वन है मेडिकल सर्जिकल Nursing और अडल्ट हेल्थ Nursing। तो देखो अभी क्या है ना, हमारा जो अपडेट सिलेबस आया है तो सिलेबस में क्या है, मेडिकल सर्जिकल Nursing का अभी अडल्ट हेल्थ Nursing में कन्वर्जन हुआ है। तो इस तरह से आपको दिखना, इधर देखने को मिलेगा कि अडल्ट हेल्थ Nursing भी इन्होंने दिया है। देन आपका जो एनाटॉमी और फिजियोलॉजी जो सब्जेक्ट है तो इसमें सेपरेट नहीं है। आपका जो मेडिकल सर्जिकल Nursing है तो मेडिकल सर्जिकल Nursing के अंदर ही उन्होंने एनाटॉमी और फिजियोलॉजी इंक्लूड किया है। जैसे आप इधर देख सकते हो कि मस्कुलोस्केलेटल के जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, क्वेश्चन है तो इसमें उन्होंने इंक्लूड किया है anatomy and physiology of the musculoskeletal system. Then हम आगे जाकर देखते हैं कि फॉर एग्जांपल इधर ई एन टी सिस्टम हो गया, तो ई एन टी सिस्टम में भी anatomy of ear, then physiology of ear, hearing आप इधर देख सकते हो। तो जैसा हमारा सिस्टम वाइज आपका जो डिसीज कंडीशन दिए तो उसी तरह से उसका एनाटॉमी और फिजियोलॉजी भी सिस्टम वाइज इधर हमारे जो मेडिकल सर्जिकल या फिर अडल्ट हेल्थ Nursing है तो उसमें इंक्लूड किया गया है। Then next one is the pharmacology, then उसके बाद इधर कम्युनिटी हेल्थ Nursing सब्जेक्ट है। देन हमारा जो साइकेट्रिक है तो साइकेट्रिक Nursing भी इसमें इंक्लूडेड है। देन उसके बाद आता है आपका paediatric Nursing, then obstetric and gynaecological Nursing, then applied microbiology. जब हम फर्स्ट ईयर में थे एनुअल पैटर्न में तो हमको सिर्फ माइक्रोबायोलॉजी था, अभी कैसा है applied microbiology, then applied biochemistry and nutrition, applied sociology and psychology, then nursing research and statistic, then nursing education. और जो लास्ट में सब्जेक्ट्स आते हैं दो तीन सब्जेक्ट्स, उसमें कौन सा कौन सा है, nursing administration and management, then computer health and nursing informatics, और लास्ट में आता है आपका forensic nursing and Indian laws. तो इतने जो सारे सब्जेक्ट्स है तो ये सारे सब्जेक्ट्स हमारे NORCET की बुक में इंक्लूड है। हम एक बार काउंट करते हैं कि कौन से कौन से सब्जेक्ट्स है। तो स्टार्टिंग से देखते हैं, fundamental of Nursing first, medical surgical Nursing second, then तीसरा है हमारा pharmacology, fourth one is the C H N, then fifth one is the psychiatric, then Paediatric nursing, obstetrical, then applied microbiology, then biochemistry, psychology, sociology, nursing research, nursing education, computer, forensic and nursing administration. तो इतना सारा आता है हमारा सेक्शन वन में या फिर सेक्शन ए। अभी उसके बाद है सेक्शन बी। तो सेक्शन बी में क्या गया है, तो सेक्शन बी में हमको इधर दिखने को मिलेगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स। तो NORCET जून दो हज़ार तेईस का, then AIIMS Jodhpur, then AIIMS Bibi Nagar, AIIMS Bibi Nagar, then जो भी पुराने क्वेश्चन पेपर्स है तो पुराने क्वेश्चन पेपर्स आपको इधर देखने को मिल जाएंगे और उनका जो पेज नंबर है उसके आगे ही दिया गया है। देन उसके बाद है papers in nursing next live, यानी कि जो नर्सिंग नेक्स्ट लाइव जो ऐप है तो एप्लीकेशन के अंदर जो भी पेपर्स उन्होंने दिए गए थे तो उनका भी इधर एक आपको अंडर टारगेट है डिजिटल लाइक पैकेज, तो इसमें भी बुक में ये सारे दिए गए हैं। तो दोस्तों इस तरह से आपका जो बुक है टारगेट है इसका इंडेक्स है जिसमें section A and section B आपको इधर दिखाया गया है। तो हम आते हैं बुक्स के बुक के अंदर और किसी भी रैंडमली कोई भी पेज को ओपन करते हैं। फॉर एग्जांपल अभी हमने ये सेक्शन ओपन किया है तो इसमें क्या क्या दिया गया है हम देख लेते हैं। फॉर एग्जांपल किसी भी पेज को अगर हम ओपन करते हैं तो आपके जो नोट्स रहते हैं तो नोट्स टाइप भी दिया गया है और अगर हम थोड़ा आगे जाएंगे तो उसमें आपको MCQ भी मिलेंगे, यानी कि अगर किसी पॉइंट है तो किसी पॉइंट का आपको उधर एक्सप्लेनेशन डिस्क्रिप्शन भी मिलेगा और डिस्क्रिप्शन के आगे ही आपको उसका MCQ जो है तो MCQ भी दिखने को मिलेगा। उसे हम कहते हैं क्लिनिकल केस बेस्ड क्वेश्चन। अगर इसमें जो MCQ दिए तो MCQ के इसमें आपको दिख जाएंगे कि थ्री टाइप्स के MCQ इधर दिए गए। इधर हमने देखा है कि सब्जेक्ट वाइज synopsis, सबसे पहले क्या है synopsis है, synopsis यानी क्या उसके जो डिस्क्रिप्टिव नोट्स है तो वे नोट्स है, then CBQ है, then IBQs है एंड MCQs है। तो तीन टाइप के आपको जो क्वेश्चन है इसमें मिल जाएंगे और आपका जो पूरा नोट्स है तो नोट्स भी आपको इस बुक के अंदर क्लियर होने वाला है। सो फ्रेंड्स ऐसा था हमारा ये NORCET का 7th edition जो कि हमारा टारगेट है का बुक है। तो आपको ये बुक कैसा लगा, अगर आपको चाहिए बुक तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मैंने दिया है, आप वहां से जाकर अमेज़न से ऑर्डर कर सकते हो। और लास्ट पेज में इस पे क्या दिया है कि टॉपर्स चॉइस, यानी कि इतने सारे जो टॉपर्स लोग हैं दो हज़ार इक्कीस बाईस तेईस के, तो इनका इधर रिव्यू दिया गया है और इनके फ़ोटोज़ भी लगाए गए हैं। यानी कि ये जो टॉपर्स आए थे, for example air A I R one all India rank one Ashish Kadam NORCET बाईस का है, तो ये भी जो स्टूडेंट थे और ये भी जो ऑफिसर्स थे उन्होंने इसी बुक को रेफ़र किया है। तो अगर आपका भी ड्रीम है अब और आपको भी ऐसा लगता है कि मेरा जॉब होना चाहिए NORCET में या फिर अब हमारे जो एम्स के हॉस्पिटल से, तो आपको ये बुक यूज़ करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो friends this is all about the target high और इस तरह से हमारा जो टारगेट हाई बुक है वो हमको मिल जाता है। अगर आपको चाहिए तो आप अमेजोन से ऑर्डर कर सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करो और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you friends.